Hello everyone, welcome to Sumedh tutorial. Today I am going to discuss about why are the student unable to concentrate in their study. तो student अपने पढ़ाई पे concentrate क्यों नहीं कर पा रहे हैं, उनकी mind जो है वो डिस्ट्रैक्ट किस वजह से हो रही है, डाइवर्ट कहाँ पे हो रही है, उन्हें करना क्या चाहिए, इन सारे पॉइंट पे मैं बात करूँगी। इन पॉइंट को आप फॉलो करके अपने कंसंट्रेशन पावर को इंक्रीज़ कर सकते हैं एंड आपको पढ़ा हुआ याद रहेगा एंड आपको पढ़ने में मज़ा भी आने लगेगा। तो आपको करना क्या है, तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखिए। आप वीडियो को लास्ट तक देखोगे तो आपको समझ में आ जाएगी कि आपके लिए ये वीडियो कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चैनल पे न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें ताकि इस तरीके की वीडियो आपको मिलती रहे and biology related video, tips and trick related video, motivational video मिलते रहे। तो स्टार्ट करते हैं। तो जो mind डिस्ट्रैक्ट हो रही है, डाइवर्ट हो रही है बहुत सारे स्टूडेंट की, तो सबसे पहले सोशल नेटवर्किंग साइट। तो सोशल नेटवर्किंग साइट बहुत सारी है जिसकी वजह से क्या हो रही है, mind डिस्ट्रैक्ट हो रही है। तो आपको करना क्या है, इनसे आप दूरी कैसे बना सकते हो। तो बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो कि इसे बैलेंस बना के चलते हैं एंड बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो बैलेंस नहीं बना पाते हैं। तो इस वीडियो के बाद आप सही तरीके से पूरे concentrate करके पढ़ाई कर पाओगे। तो आपको करना क्या है, सबसे पहले अपने घर में एक ऐसी जगह आप चूज कीजिए कि वो जगह ऐसी होनी चाहिए जहाँ पे प्रॉपर लाइट आए एंड वहाँ पे क्या हो, ज़्यादा शोर शराबा नहीं हो, वहाँ पे शांत माहौल होनी चाहिए एंड क्या होनी चाहिए, टेबल और चेयर होनी चाहिए आपको बैठ के पढ़ने के लिए एंड आपकी बुक जो है सही तरीके से अरेंज होनी चाहिए ताकि आप जब बैठ के पढ़ते हो तो आपको फ्रेश फील हो, अनकंफर्टेबल फील नहीं हो। ओके, क्योंकि अगर आपकी जो बुक है वो सही तरीके से अरेंज रहेगी तो आपको देखकर ही सही तरीके से अच्छा फील होगा। एंड आप इंडोर प्लांट का भी यूज कर सकते हो ताकि आपकी जो ब्रेन है वो फ्रेश रह पाए एंड आपके ब्रेन को प्रॉपर ऑक्सीजन मिल पाए। तो आप इस तरीके से करके अपने ब्रेन को क्या कर सकते हो, concentrate कर सकते हो। एंड जो ये सोशल नेटवर्किंग साइट है इससे दूरी कैसे बना सकते हो, बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। एंड इसके लिए मैंने एक और वीडियो बनाई है how to focus on study, तो इसकी लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में है, आप उस वीडियो को भी देख सकते हो। तो मैं आपको बताऊंगी कि आप कैसे कर सकते हो कंसंट्रेशन पावर को इम्प्रूव, इंक्रीज। तो देखिए, सबसे पहले आपको यही करनी है कि एक choose the appropriate place to study, सही तरीके का एक जगह आपको चूज़ करना है जहाँ पे कि बहुत शांत माहौल हो, ठीक है, एंड आप सही तरीके से वहाँ पे पढ़ पाओ। एंड आपको एक बोर्ड लगाना है अपने रूम के बाहर do not disturb की, ताकि आपको कोई डिस्टर्ब ना करे जब भी आप पढ़ाई करने बैठो। ओके, एंड आपको करना क्या है, तो आपने बैठा, आपकी जो बुक है वो सही तरीके से अरेंज रहेगी, प्लांट्स आप लगाओगे तो आपको फ्रेश फील होगा। एंड जो डिस्ट्रैक्शन की चीज़ है उससे आपको दूरी बनानी है। कैसे? जो भी आपकी जो टीवी है, लैपटॉप है, फ़ोन, मोबाइल जो भी है, उसको क्या करना है, आपको साइड रखना है, ऐसे जगह पे रखना है कि आपकी जो नज़र है उस पर पड़नी नहीं चाहिए। मैं तो कहूँगी कि वो चीज़ आपके रूम में ही नहीं होनी चाहिए। रूम में होगी तो आप डिस्ट्रैक्ट हो सकते हो। एंड आपको प्रॉपर शेड्यूल बनानी है 45 मिनट स्टडी की एंड 10 मिनट ब्रेक लो, तो आप 45 मिनट सही तरीके से पढ़ सकते हो। एंड थर्ड ये है कि keep all distracting device away. तो जो भी डिस्ट्रैक्टिंग चीज़ है उसे आप दूरी बना लो। आपको ऐसे जगह रखना है कि वो चीज़ आपको पढ़ाई के समय दिखनी नहीं चाहिए। ओके, तो आपको 45 का ही मिनट का ही स्लॉट बनाना है, उससे ज़्यादा आपको नहीं पढ़ना है। 10 मिनट का ब्रेक लो, 10 मिनट के ब्रेक में आपको जो भी करना है खा सकते हो, पी सकते हो या फिर कहीं घूम लो, तो आपको ऐसे करना है। एंड रीड प्रॉपरली फोर्थ, तो आपको क्या करना है, सही तरीके से आप पढ़ पाओगे। ये सब चीज़ें आप जब करने लगोगे तो आप सही तरीके से प्रॉपर तरीके से अपने स्टडी को कर पाओगे। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, उस प्लांट को लगाना है ताकि आपको ऑक्सीजन की सप्लाई सही तरीके से हो। आपको क्या करना है, एक प्रॉपर तरीके से फूड लेनी है जिसमें क्या हो, आपको मिनरल, प्रोटीन, न्यूट्रिशन होनी चाहिए। एंड आपको क्या करनी है, नींद जो है सही तरीके से लेनी है। एंड आपको एक टाइम में एक ही काम करना है। ओके, एंड आपको जगह सही तरीके का चूज़ करना है। एंड आपको क्या करना है, जो भी डिस्ट्रैक्शन डिस्ट्रैक्शन की चीज़ है उसे दूर रखना है कि आपको नज़र नहीं पड़े। तो आप क्या है, पूरे फोकस के साथ अपने स्टडी को कर सकोगे, पूरे कंसंट्रेट के साथ अपने स्टडी को कर पाओगे। तो ये सारे पॉइंट को फॉलो करके आप अपने कंसंट्रेशन पावर को इंक्रीज़ कर सकते हैं। तो अगर वीडियो अच्छी लगी तो आप वीडियो को लाइक करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें। Thanks for watching.